Good evening friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने income tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो मैं केस आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा उस केस का नाम है AJIT SINGH versus UNION OF INDIA AND OTHERS। ये केस DELHI HIGH COURT ने डिसाइड किया और केस 31 जनवरी 2000 को डिसाइड किया गया। मैटर 242 ITR page number 302 पे रिपोर्ट हुआ। फ्रेंड्स, बहुत इंटरेस्टिंग केस है। केस जो है वो एक Writ पिटीशन को लेकर है। इस केस में असेसी का बिजनेस था और असेसी जो है वो उसका माल इंडिया के बाहर से आता था। चेन्नई एयरपोर्ट पे कस्टम वालों ने असेसी का माल जो है वो पकड़ लिया और उनको कहा कि जब तक आप 25 लाख रुपए जमा नहीं करोगे आपका माल नहीं छोड़ा जाएगा। असेसी के बैंक में सफिशिएंट फंड्स नहीं था। असेसी का एम्प्लॉय, असेसी के यहाँ से कोई आदमी 8.5 लाख रुपए लेकर के दिल्ली से चेन्नई गया। चेन्नई के होटल के अंदर असेसी ठहरा हुआ था। वहाँ पे CBI वालों ने सर्च किया और 8.5 लाख रुपए को अपने कब्जे में ले लिया। उसके बाद CBI ने income tax डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म किया कि एक आदमी के पास 8.5 लाख रुपए मिले हैं। डिपार्टमेंट ने दिल्ली में असेसी के यहाँ सर्वे किया और उसके बाद उसको सर्च में कन्वर्ट कर दिया गया। असेसी ने कहा कि ये मेरा कैश जो है वो मेरी बुक्स ऑफ अकाउंट से रिफ्लेक्ट होता है, मेरी 4.5 करोड़ रुपए की टर्नओवर है, मेरा इतना कैश इन हैंड है और करंट ईयर में भी हम करीबन 6 करोड़ रुपए का टर्नओवर अचीव करेंगे। और असेसी ने सारे सर्कमस्टांसेस को बताया कि किस तरीके से कस्टम वालों ने हमारा माल पकड़ा हुआ है और अब मुझको ये कैश जो है वो बैंक में जमा करके इसको अपने कस्टम से क्लियरेंस करानी है। लेकिन डिपार्टमेंट ने नहीं माना। डिपार्टमेंट ने सर्वे को सर्च में कन्वर्ट किया और उसके बाद असेसी की Block Assessment कंप्लीट कर दी गई। असेसी Block Assessment को लेकर के DELHI HIGH COURT में Writ दायर किया। डिपार्टमेंट का जो प्ली था Writ पिटीशन के अगेंस्ट वो ये था कि असेसी के पास अल्टरनेटिव रेमेडी है, इसलिए असेसी की Writ जो है वो अलाउ नहीं की जानी चाहिए। दूसरा, डिपार्टमेंट का ये कहना था कि असेसी का कैश जो है वो चेन्नई से सीज़ किया गया है, इसलिए दिल्ली में Writ जो है वो असेसी के अलाउ नहीं की जानी चाहिए। तो जहाँ तक कि मेंटेनेबिलिटी ऑफ Writ की बात दिल्ली में थी, उसके लिए कोर्ट ने कहा कि क्योंकि असेसी का सारा बिजनेस यहाँ से ऑपरेट होता है, सारे रिटर्न्स यहाँ से जाती हैं, तो इसलिए असेसी का जो जुरिस्डिक्शन है वो तो दिल्ली ही बनता है। जहाँ तक कि अल्टरनेटिव रेमेडी की बात थी, तो वहाँ पे असेसी ने इस केस में सर्च को भी चैलेंज किया था। और इस केस में जो मेन इशू इन्वॉल्व था वो ये था कि यदि खाली income tax डिपार्टमेंट के पास ये जानकारी आती है CBI से कि किसी असेसी के पास साढ़े आठ लाख रुपए कैश है, तो क्या ये सफिशिएंट है उसके यहाँ सर्च को कंडक्ट करने के लिए? ये इस केस का मेन मुद्दा था। इस केस में DELHI HIGH COURT ने ये डिसाइड किया कि खाली किसी गवर्नमेंट एजेंसी, चाहे वो CBI ही क्यों ना हो, ये information मिल जाना कि किसी असेसी के पास साढ़े आठ लाख रुपए हैं, ये सर्च को इनिशिएट करने के लिए सफिशिएंट नहीं है। डिपार्टमेंट को खाली इस information पे एक्ट नहीं करना चाहिए था, उनको सर्कमस्टांशियल एविडेंस देखना चाहिए था कि असेसी का क्या व्यापार है, क्योंकि डिपार्टमेंट के पास सारी information होती है। section 132 के अंदर जिस information की बात की गई है वो खाली र्यूमर नहीं है, वो खाली किसी भी एजेंसी से जानकारी मिल जाना वो information नहीं है। DELHI HIGH COURT ने कहा कि डिपार्टमेंट ने अपना रीज़न टू बिलीव नहीं बनाया, खाली CBI की information पे जानकारी पर एक्ट किया, इसीलिए ये सर्च जो है वो वैलिड नहीं है। डिपार्टमेंट के पास जो CBI ने information दी है और जो डिपार्टमेंट ने अपना रीज़न बनाया उसके बीच में एक नेक्सस होना चाहिए, एक संबंध होना चाहिए, तभी जो है वो सर्च जो है वो वैलिड हो सकती है। इस केस में DELHI HIGH COURT ने डिपार्टमेंट के द्वारा सर्च इनिशिएट जो की थी खाली CBI की information पे, उस सर्च को क्वैश कर दिया और कॉरस्पॉन्डिंगली जो भी असेसमेंट ऑर्डर डिपार्टमेंट ने पास किए थे उसको भी क्वैश कर दिया। और इस केस में डिपार्टमेंट, DELHI HIGH COURT ने ये दिशा निर्देश दिए डिपार्टमेंट को कि जो भी पैसा असेसी का आप लोगों ने सीज़ किया है, जिस डेट से सीज़ किया है उस और जिस डेट पे आप उसको रिफंड देंगे उस डेट तक उसको 12% पर एनम से आपको ब्याज भी देना है और डिपार्टमेंट के ऊपर पाँच हज़ार रुपये की कॉस्ट भी जो है वो इम्पोज की। दोस्तों, अमाउंट पाँच हज़ार रुपये का नहीं है, लेकिन इससे एक डिपार्टमेंट को बहुत बड़ा मैसेज गया कि आप सर्च जैसे सीरियस प्रोविज़न को खाली एक र्यूमर के बेस पे इनिशिएट नहीं कर सकते। सर्च जो है वो किसी भी असेसी की, किसी भी पेटिशनर की एक पर्सनल जो उसका एक रहन सहन होता है उसके, उसके अंदर एक एंट्रेंस होती है, इसलिए बहुत ही रिमोट केसेस के अंदर और बहुत ही यूनिक केसेस के अंदर, rarest of the rare cases के अंदर सर्च को जो है वो ऑथराइज़ किया जाना चाहिए।
इस केस में पूरी सर्च को इनवैलिड करार की कर दिया गया और जितने भी असेसमेंट ऑर्डर थे उनको क्वैश कर दिया गया और असेसी को पाँच हज़ार रुपये का कॉस्ट भी दिया गया और जितना भी पैसा उसका जब्त किया गया था उस पर बारह परसेंट से ब्याज देने का दिशा निर्देश रेस्पोंडेंट को दिया कोर्ट ने। फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट केस है। असेसी की सर्च में पूरी हरसमेंट होती है, उसके बाद Block Assessment कराना आसान नहीं होता। यदि असेसी ये साबित कर पाता है कि डिपार्टमेंट के पास सर्च के सर्कमस्टांसेस नहीं थे, रीजंस रिकॉर्ड नहीं किए गए, सेटिस्फेक्शन नोट नहीं था, डिपार्टमेंट के पास सफिशिएंट सेटिस्फेक्शन नहीं थी, तो असेसी जो है वो Writ में जाकर के रिलीफ ले सकता है। Friends, once again I am repeating the name of the case. The name of the case is AJIT JAIN versus UNION OF INDIA AND OTHERS, और ये केस इकतीस जनवरी 2000 को रिपोर्ट, अ, डिसाइड किया गया और ये मैटर 242 ITR page number 302 पे रिपोर्ट हुआ। Thank you friends, thank you.